किसी को कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकता है।
मैम मैम ऑफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन जो बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं उनकी पढ़ाई कैसे होगी? राहुल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से।
अरे तुम उसकी टेंशन मत लो, वो अभी भी Teachmint ऐप के द्वारा हमारे साथ लाइव है। शहर शहर, गांव गांव अब टीचर्स ले रहे हाइब्रिड क्लास Teachmint के यूनिक फीचर्स के साथ।
जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel goal Indian army में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी भर्ती के बारे में जानकारी देने वाले हैं जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स के लिए निकाली गई है और इसके फॉर्म भी भरने स्टार्ट हो चुके हैं। दोस्तों, ये भर्ती पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से निकाली गई है और इसकी खास बात यह है कि इसमें मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर इसकी सबसे पहले इम्पोर्टेंट डेट्स की बात करें तो इसका जो फॉर्म है वो 23 अक्टूबर से भरने स्टार्ट हो चुके हैं और जो इसकी लास्ट डेट रहने वाली है वो इसकी 12 नवंबर है, यानी कि 12 नवंबर तक इसके फॉर्म अप्लाई किए जाएंगे। दोस्तों, इसके बाद अगर इसमें एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो इसकी जो फ़ीस है वो सौ रुपये रहने वाली है, यानी कि अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपको सौ रुपये फ़ीस देनी होगी। लेकिन अगर आप जनरल कैटेगरी से दूसरे किसी और कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जैसे कि ओबीसी, एससी, एसटी, तो आपको कोई भी फ़ीस नहीं देनी है, आप इसके फॉर्म को फ्री में ही अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर इसके डिपार्टमेंट की बात करें कि ये किस डिपार्टमेंट की पोस्ट है तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये गुजरात Police Constable डिपार्टमेंट की तरफ से कांस्टेबल के फॉर्म निकाले गए हैं, यानी कि अगर आप इसमें ज्वाइन होते हो तो आपको gujrat police में कांस्टेबल बनाया जाएगा, यानी कि इसकी जो जॉब लोकेशन है वो गुजरात की रहने वाली है। दोस्तों, इसके बारे में अगर अधिक जानकारी देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें जो एज लिमिट है वो 18 साल होनी चाहिए, यानी कि अगर आपकी एज 18 साल से ऊपर है और मैक्सिमम 34 साल तक है तो आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाता है जो कि आपको gujrat police के रूल्स के अकॉर्डिंग दिया जाएगा। और इसमें जो जॉब लोकेशन है वो गुजरात की ही रहने वाली है, गुजरात के अंदर ही आपको जॉब करनी होगी। दोस्तों, इसके बाद अगर इसमें नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो इसमें आपके लिए साढ़े दस हज़ार पोस्ट निकाली गई हैं, यानी कि दस हज़ार चार सौ उनसठ पोस्ट के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों, ये पुलिस डिपार्टमेंट की काफ़ी अच्छी पोस्ट हैं और इसमें कांस्टेबल की पोस्ट पर आपको भर्ती किया जाएगा। अगर इसके एग्ज़ाम की बात करें तो इसका एग्ज़ाम आपका ज़्यादा हार्ड नहीं होता है, इसका एग्ज़ाम आपका टेंथ लेवल का ही रहता है। दोस्तों, अगर इसके बाद इसके कैटेगरी वाइज वैकेंसी की बात करें तो इसमें आपको तीन पोस्ट के ऊपर भर्ती किया जाएगा, जिसमें सबसे पहली अनआर्म्ड पुलिस है जिसमें चौंतीस सौ बानवे पोस्ट मेल कैंडिडेट के लिए हैं और सत्रह सौ बीस पोस्ट फीमेल कैंडिडेट के लिए हैं। इसके बाद जो दूसरे नंबर पर वैकेंसी है वो है आर्मड पुलिस की, यानी कि आर्मड पुलिस के लिए पाँच सौ चौंतीस पोस्ट मेल के लिए हैं और दो सौ पोस्ट फीमेल के लिए हैं। इसके बाद जो इसमें तीसरी वैकेंसी है वो है एसआरपीएफ की। इसमें चवालीस सौ पचास पोस्ट मेल कैंडिडेट के लिए हैं और इसमें फीमेल कैंडिडेट की कोई भी पोस्ट नहीं है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है कि आप जो भी प्रेफरेंस भरेंगे वो वैकेंसी के अकॉर्डिंग आपको भरनी होगी। इसके बाद अगर इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें अगर आपने किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से ट्वेल्थ पास की है तो आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगर इसमें फिजिकल की बात करें तो फिजिकल में जो आपकी हाइट है वो आपकी मेल कैंडिडेट की हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल कैंडिडेट के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। अगर इसमें वेट की बात करें तो इसमें आपका मिनिमम वेट 50 किलोग्राम होना चाहिए, चाहे आप मेल कैंडिडेट हों या फीमेल हों। दोस्तों, इसकी अगर आप अधिक जानकारी देखना चाहते हैं तो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से इसके फॉर्म को भी अप्लाई कर सकते हैं और इसके नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर इसमें रनिंग की बात करें तो आपको पाँच किलोमीटर की रनिंग 24 मिनट में लगानी होगी और फीमेल कैंडिडेट को 1600 मीटर की रनिंग 9 मिनट 30 सेकंड में कंप्लीट करनी होगी। इसके बाद अगर चेस्ट की बात करें तो चेस्ट केवल मेल कैंडिडेट की ही मापी जाएगी, जो कि आपकी 79 सेंटीमीटर होनी चाहिए और फुलाने के बाद 84 सेंटीमीटर होनी चाहिए। दोस्तों, इसके जो अप्लाई करने का लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से इसके एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और इसके फॉर्म को भी ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, सभी सुविधाएं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। अगर इसके सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले इसमें आपका रिटन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और उसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट कराया जाएगा। तो ये तीन प्रोसेस होने के बाद आपको कंप्लीट भर्ती कर लिया जाएगा और फिर आपकी ट्रेनिंग शुरू करा दी जाएगी। दोस्तों, सभी लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, आप यहीं से इसके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर पाएंगे और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। दोस्तों, इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे एक अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।